हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार दोस्तों। अभी थोड़े दिन पहले लाइव में मैंने एक बात बोली थी, कोई ऐसे कोई कमेंट आया था तो उसमें एक वैसे ही मेरे को किसी ने लिखा भी था कि भारत में टैक्स इंग्लैंड जैसा है और सुविधा सोमालिया जैसी है। तो किसी ने बोला इस पर डिटेल में बात करना। मैं कहा बात क्या करनी है, तो साफ दिख रहा है, साफ दिख रहा है कि भी क्या हाल है। मतलब जो टैक्स दे रहा है उससे तो पूरी तरह टैक्स निचोड़ लेते हैं। भारत का टैक्स सिस्टम ऐसा है कि आपकी आधी कमाई चली जाएगी। अब जिस आदमी की के पास बैंक में 20 लाख से कम आना है साल में, 15 लाख से कम आना है, 5 लाख से कम आना है या 8 लाख से कम आना है, उसको क्या फर्क पड़ता है? वो तो देशभक्ति की बात करेगा ना। आप सोचो, अगर आप साल में 20 लाख से ज्यादा आपके सेविंग अकाउंट में आता है तो आपको इंडिविजुअल जीएसटी नंबर की जरूरत पड़ेगी, ये रूल है। अगर आपकी साल का प्रॉफिट 15 लाख से ज्यादा है तो आपको 30% जी इनकम टैक्स देना पड़ेगा। क्या करोगे आप? उसके बावजूद 30 परसेंट, अट्ठारह परसेंट, भाई 20 लाख में तो 15 लाख प्रॉफिट नहीं दिखाओगे ना, तो मतलब 20 लाख से ज्यादा आएगा, तो 18 परसेंट, तीस परसेंट, अड़तालीस परसेंट तो आपका ये चले गया। उसके बाद आप जो भी सामान खरीदोगे सब इंक्लूडिंग जीएसटी है, किसी पे 18 परसेंट है, किसी पे 22 परसेंट, चौबीस परसेंट, जो भी है। मतलब आप जो भी इसके बाद में जो मुनाफा बचेगा वो आपका नहीं है, उसमें भी आप जो भी सामान खरीदोगे, सिगरेट खरीदोगे, घर का आटा खरीदोगे, सब पे आपको इनडायरेक्ट टैक्स देना पड़ेगा। उसके बाद भी खुश मत होना, उसके बाद भी अगर आपका मोबाइल चोरी हो गया तो अगर आपको पुलिस स्टेशन में जाके रिपोर्ट लिखवानी है तो आपको जेब गर्म करनी पड़ेगी। अगर आपको सरकार, सरकारी दफ्तर में कोई काम करवाना है तो आपको रिश्वत देनी पड़ेगी। अगर आपको हवाई जहाज में बढ़िया सुविधा चाहिए तो आपको बिजनेस क्लास की टिकट लेनी पड़ेगी। आपको अगर बढ़िया तरीके से जाना है ट्रेन में तो आपको एसी कोच में सफर करना पड़ेगा। ऐसा नहीं कि पूरा टैक्स लेने के बाद आपको सुविधाएं बढ़िया मिल रही है। आप सरकारी हो, सर, सरकार टैक्स किसको दे रहे हो? आप सरकार को दे रहे हो ना, पर आप सरकारी हॉस्पिटल में इलाज करवा के दिखा दो, वो इतने घटिया है कि आप वहां इलाज ही नहीं करवा सकते। वहां नेताओं के इलाज हो सकते हैं फ्री में क्योंकि उनके लिए वीआईपी वार्ड होता है। आप सरकार को टैक्स दे रहे हो पर सरकारी स्कूल में अपने बच्चे पढ़ा करके दिखा दो आप। तो मतलब अपनी कमाई का आधा हिस्सा देने के बाद उसके बाद कम से कम ऑन एन एवरेज 20 परसेंट और इनडायरेक्ट टैक्स देने के बाद भी आप सरकार की सुविधाओं का इस्तेमाल नहीं कर सकते। और सरकार जो डंगे डंके पीटती है कि भी हमने ये हाईवे बनाया, गड्ढा नहीं है, एक्सप्रेस हाईवे, तो उस पर ट्रेवल करने के लिए आपको अगेन टोल टैक्स देना पड़ता है। मतलब कितने टैक्स दोगे यार? थोड़े दिन जा रहे हैं, शायद सांस लेने पर भी टैक्स लग जाए। मतलब आप इसको ठंडे दिमाग से सोचो। अब जो आदमी कीड़ा मकोड़ा गरीब आदमी है, कहीं बाकड़ा चला रहा है या उसका कैश का काम है, ब्लैक मनी है, उसको क्या फर्क पड़ेगा? वो तो कहेगा बकवास कर रहा है आदमी, क्योंकि औकात ही नहीं ना, उस स्लैब में नहीं आ रहा है, गिनती में नहीं आ रहा है। कीड़े मकोड़ों पर थोड़ी टैक्स लगेगा। कीड़े मकोड़ों को तो उल्टा वो दान धर्म देते हैं, सस्ते फ्लैट दे देंगे, राशन वगैरह सस्ता कर देंगे, लंगर लगा देंगे, फ्री में राशन बांट देंगे।
Are you getting my point what I am saying? कि आप अपनी कमाई का आधा हिस्सा डायरेक्टली दे देते हो अगर आप तरक्की कर रहे हो, उसके बाद आप अपना 20% इनडायरेक्ट, लगभग 20% के आसपास आप इनडायरेक्ट टैक्स देते हो। उसके बाद आपको एक बढ़िया सड़क मिलती है तो उसके लिए आपको अलग से टोल टैक्स देना पड़ता है। उसके बाद अगर आपको कोई भी बढ़िया सुविधा चाहिए, चाहे हवाई जहाज में, ट्रेन में, सब जगह पर आपको एक्स्ट्रा पे करना पड़ता है। और वहीं पर वो आदमी वो एक्स्ट्रा पैसे देके वो सुविधा ले सकता है जो इनकम टैक्स नहीं भी भर रहा है। किसानों को हमने इतना बड़ा बना दिया, कुछ ऐसे पेशे हैं एग्रीकल्चर वगैरह जहाँ पे हमने टैक्स की छूट दे दी है, जवानों को हमने बहुत बड़ा बना दिया, किसानों को हमने बहुत बड़ा बना दिया, सारी सुविधाएं एक तरफ बढ़ गई हैं, बाकी सुविधाएं वोट बैंक के नाम पर बढ़ गई हैं। टैक्स देने वाले को मिलता क्या है? क्या मिल रहा है आपको? आपको इज्जत थोड़ी मिलती है अगर आप सरकारी दफ्तर में चले जाओ, अरे नहीं यार ये आदमी इनकम टैक्स पेयर है, ये भारत के उन कुछ परसेंट लोगों में शामिल है जो टैक्स भरता है जिससे हमारी तनख्वाह निकलती है। क्या सरकारी ऑफिसर आपके साथ ऐसे डील करता है कि नहीं नहीं ये वो आदमी है जिससे मेरी तनख्वाह निकल रही है? क्योंकि बाकी तो मैक्सिमम लोग तो इंडिया में डायरेक्ट टैक्स भरते ही नहीं है। वहां पर भी आपकी कुत्ते जैसी औकात होती है या आपको पैसे खिलाने पड़ते हैं। मतलब बढ़िया सड़क चाहिए तो पैसा। आप सोचो कि आप पेट्रोल सौ रुपए से ऊपर का ले रहे हो जिसमें दुनिया भर के टैक्स लगे हुए हैं, स्टेट अलग ले रही है, सेंटर अलग ले रही है, सब कुछ। इतना महंगा पेट्रोल खरीदने के बाद रोड पर गाड़ी चलाने के लिए आपको अलग से अलग से रोड पे चलने का टोल टैक्स देना पड़ता है, गाड़ी को पार्क करने का अलग से पार्किंग टैक्स देना पड़ता है। एक गाड़ी खरीदते time life time parking tax लगता है, एक गाड़ी खरीदते टाइम आप दुनिया भर के रोड टैक्स वगैरह दे देते हो, उसके बावजूद आपको हर जगह पर टैक्स देना पड़ता है। अपना ही मकान अगर आप बेचोगे और उस पर मुनाफा हो गया, अगर उसकी कीमत बढ़ गई गलती से, तो उस पर भी शॉर्ट टर्म गेन या long long term gain tax देना पड़ेगा। अगर आपने सोचा कि चलो यार मैं देश की उन्नति के लिए स्टॉक मार्केट में, म्यूचुअल फंड्स में, सरकारी बॉन्ड्स में पैसा लगाता हूं ताकि मेरा पैसा भी सुरक्षित रहे, बढ़े भी और देश की भी तरक्की हो, इकोनॉमी को सपोर्ट मिले, तो वहां पर कमाने पर भी आपसे टैक्स ले लेंगे। वहां पर जितनी बार आप कोई चीज स्टॉक्स वगैरह परचेज करोगे उस पर परचेज करने पर टैक्स है, जब भी उसको सेल करोगे उस पर टैक्स है। पॉल्यूशन के मामले पे दिल्ली में पेड़ नहीं देखने को मिलेंगे आपको, पॉल्यूशन में चर, चरम सीमा पर है। आपको सुविधा के नाम पे मिल क्या रहा है? इसके बावजूद आपको हेल्थ इंश्योरेंस लेना पड़ेगा, मेडिकल इंश्योरेंस, वो लाइफ इंश्योरेंस लेना पड़ेगा, गाड़ी का इंश्योरेंस लेना पड़ेगा, क्योंकि आपको किसी भी तरह की कोई भी सिक्योरिटी नहीं मिलेगी। इतना सारा टैक्स देने के बाद भी आपको किसी तरह की सिक्योरिटी नहीं मिलेगी, आपको किसी तरह की सुरक्षा का फील नहीं होगा इस देश में। इसीलिए लाखों लोग अपने पासपोर्ट सरेंडर करके दूसरे देशों में जा रहे हैं। क्यों जा रहे हैं? क्यों जा रहे हैं? एक बेहतर भविष्य के लिए, एक बेहतर वर्तमान के लिए।
क्योंकि इतना टैक्स देने का तो कोई सुविधा नहीं मिल रही ना। यूएई के अंदर इनकम टैक्स नहीं है, वहां पर चीजें महंगी है, वो कहते हैं हमने सामान में टैक्स ले लिया, आप कमाओ या रहो आपको कोई टैक्स नहीं है। सुरक्षा, एक बच्चे के हाथ से कोई खिलौना नहीं छीन सकता यूएई के अंदर। यूनाइटेड अरब एमिरेट्स के अंदर दुबई है जहां पर ये जो सात स्टेट्स मिलके बना है, छह छह या सात है। एक बच्चे को हाथ से रात को दो बजे भी वो खिलौना नहीं छीन सकता है। अपना पर्स सड़क पर रख देना, अगले दिन आके आसपास के किसी पुलिस स्टेशन से ले जाना, किसी की हिम्मत नहीं उस पर्स को उठा के घर ले जाए। इसलिए लोग जा रहे हैं यूएई। आपके यहाँ पर आपको अच्छा खाना खाने के लिए महंगे मॉल में जाके ऑर्गेनिक सब्जियां खरीदनी पड़ेंगी, ऑर्गेनिक दालें खरीदनी पड़ेंगी जो दुगनी कीमत की होंगी, क्योंकि हिंदुस्तान में उगने वाली सबसे ए वन क्वालिटी की चीजें तो एक्सपोर्ट हो जाती हैं, और अगर इंडिया में मिलेंगी तो वो बहुत डबल रेट पे मिलेंगी। मतलब इतना कुछ देने के बाद आपको प्योर पानी नहीं मिलेगा, आपको फिर पानी खरीदना पड़ेगा, केमिकल वाली सब्जियां मिलेंगी आपको। इसलिए लोग देश छोड़ रहे हैं। हाँ, गटर का कीड़ा गटर में खुश है वो, क्योंकि उसको तो उसी में मजा आएगा ना। इतना अच्छा देश है, मैंने पूरी दुनिया तो नहीं घूमी है पर मैंने कई देश देखे हैं। मुझे इतना दिली तौर पे अफसोस होता है कि हमारे पास सारी वो सुविधाएं हैं जो उन देशों के पास नहीं है, पर घटिया बेईमान लोगों ने देश को बर्बाद कर दिया। हमारे पास हर वो संसाधन है, पर नेताओं में इंटीग्रिटी और will power नहीं है। नेता को चुनने वाले लोगों को चुनना नहीं आता है, चुनना कैसे है, वो तो जात धर्म पैसों के नाम पे चुनते हैं। हमारे यहाँ पर नेता की टिकटें बिकती हैं। अगर आपको विधायक का इलेक्शन लड़ना है तो आपको दस करोड़ चाहिए, आपको काउंसलर का इलेक्शन लड़ना है तो आपको एक करोड़ चाहिए। ये प्रॉपर एक बजट है। टैक्स इंग्लैंड जैसा, सुविधा सोमालिया जैसी। सबसे जरूरी चीज चीज होती है सुरक्षा, बच्चे का बेहतर भविष्य, अच्छी एजुकेशन सिस्टम। हाँ, क्या है हमारा एजुकेशन सिस्टम? जो प्रॉपर ढंग से जो पढ़ा रहे हैं वो स्कूल तो बहुत महंगे हैं, वहां तो सिर्फ अमीरों के बच्चे जा सकते हैं। कभी सोचा है कि दुनिया, हिंदुस्तान में हर नेता का बच्चा, हर अमीर आदमी का बच्चा, हर बिजनेस टाइकून का बच्चा विदेश में क्यों पढ़ता है या अपनी हायर एजुकेशन के लिए विदेश क्यों चले जाता है? उन्हें मालूम है कि यहां पर क्या है। कोई भी उठा लो, विदेशों में एसेट्स हैं इनके, विदेशों में इनके काम है। अगर इतना ही खूबसूरत इनको देश लगता है तो यहाँ पे क्यों नहीं कर रहे हो? पढ़ाओ अपने बच्चों को सरकारी स्कूल में। सरकार में पावर में रहने वाला बंदा जो खुद सरकार में है, वो ही सरकारी सुविधाओं को नहीं दे रहा अपने बच्चों को। मतलब सर, कायदे में होना ही चाहिए ना कि आप सरकार में हो तो आपका बच्चा सरकारी स्कूल में पढ़ना चाहिए, आप सरकार में हो तो आपके बच्चों का इलाज सरकारी स्कूल में, हॉस्पिटल में होना चाहिए। ये कमाल है कि आप सरकार में हो, दुनिया को सरकार के लिए प्रमोट कर रहे हो, सरकारी सुविधाओं के लिए स्कीमें ला रहे हो और आपके खुद के बच्चे विदेशों में पढ़ रहे हैं, पढ़ रहे हैं, बिजनेस कर रहे हैं। Okay, good bye, thank you.